नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अजीत सिंग आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर आज हम बात करेंगे यूपी PCS 2018 प्री एक्जाम के कटाफ के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दू कि पेपर का लेवल मौडरेट था बहुत इजी भी पेपर नहीं था और बहुत हार्ड भी पेपर नहीं था और कुछ क्वेशन्स तो ऐसे थे जो कि बहुत ही इजी थे कुछ क्वेशन्स ऐसे थे जो थोड़े हार्ड थे बट ओवराल पेपर मौडरेट था और सबसे बड़ी बात यह हैं दोस्तों कि इस बार की यूपी पीसेस की एक्जाम में प्री एक्जाम हो चुका है आपका इसमें किसी भी तरह की कोई भी ऐसी बात नहीं है कि जिसको लेकर कि बच्चे परिसान हो या फिर ये भरती लंबी चले जैसा कि हम देखते आये हैं पिछली वैकेंसीज दो साल तीन साल चार साल ऐसे टाइम लग गए उसमें लेकिन दोस्तों इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है इस बार जो है आपकी भरती जल से जल पूरी होगी अब दोस्तों बात कर लेते हैं कटाफ के बारे में प्रेंट्स बहुत सारे कमेंट्स आये थे बहुत सारे मैंने बच्चों से पूछे हैं उन लोगों ने, तो उसके according, उनके view के according मैंने जो बताई है, जो मैं cut-off बताने जा रहा हूँ, बिल्कुल इसी के आसपास आपकी cut-off रहने वाली है जनरल की cut-off 80 to 85 questions means 85 questions से ज्यादा आपकी cut-off नहीं जाने वाली जनरल के लिए, अगर आपके 80 plus है, 85 से ज्यादा है, तब भी ठीक है अगर आप 80 plus है 80 plus है 81 plus है, 82 plus है तो आप mains की तयारी में लग जाएं अभी से OVC के लिए 78 से 83 questions इक questions है friends, number नहीं marks नहीं, questions हैं OVC के लिए 78 से 83 questions जिनके हैं, वो mains के तयारी करें ST के लिए 75 to 80 questions ST के लिए 72 to 75 questions और female के जो cut-off होती है, वो SC के ही label में होती है, SC के ही आसपास होती है तो 75 या उससे ज्यादा जिनके questions correct हो रहे हैं वो mains के तयारी करें दोस्तों अभी कुछ questions wrong भी हो सकते हैं उनके लिए आपत्तियां भी मांगी गई है लेगिन अवे तक जो भी answer की जारी की गई है, उसके according के cut-off marks हैं अगर आपके questions अगर इतने से right हो रहे हैं category wise, तो आप mains के दयारी करना शुरू कर दें और friends, मेरे चैनल को लाइक करना न वोले और subscribe कर ले जिससे की आगे की update आपको मिलती रहे धन्यवाद, thank you